हेलो फ्रेंड्स, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज इस 24 वर्षीय महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो इनका कुछ मूल क्वेश्चंस है वो इस प्रकार हैं कि इनको जानना है इनकी शादी के विषय में, इनकी शादी में अड़चनें काफ़ी आ रही हैं, तो इसके क्या कारण है और कब तक कब तक ये अड़चनें दूर होंगी और वो अच्छी तरीके से इनके जो भी इनके पिताजी जहाँ भी ये बात करने जा रहे हैं तो कोई ना कोई वजह से थोड़ी बहुत परेशानियाँ इनको झेलना पड़ रहा है, बात होते होते भी रह जाती हैं। ठीक है, तो और दूसरा इनको जानना है कि इनके पाम पे I S, I P S या फिर I F S, I I R S, इन सब चीज़ों के जॉब के योग है, मतलब पदाधिकारी पदों के योग है, मतलब बेसिकली U.p.s.c के योग है, जिनमें ये सेक्टर्स हैं I A S, Indian Administrative Service, I P S, Indian Police Service, इन सब टाइप के जॉब के लिए इनका पाम एलिजिबल है कि नहीं ये मुझे बताएं। थर्ड वन इनका क्वेश्चन था जिनसे इनकी शादी होगी क्या वो आ, इनके घर से ऊपर होगा, इट मीन्स क्या वो इनसे ज़्यादा औकात रखने वाला होगा या फिर इनसे ज़्यादा ऊंचे खानदान मतलब ऊंचे रुतबे का होगा। तो ये कुछ इनका जानना है, तो ये मैं इनके हथेली के माध्यम से आज इनके सवालों का जवाब करूंगा। और थर्ड वन कि ये अभी इनको कुछ प्रॉब्लम्स चल रही है कंसंट्रेशन वगैरह मामले में, तो उन सब चीज़ों की क्या निवारण होनी चाहिए और ये कब तक योग इनके हथेली से दिख रहे हैं। तो सबसे पहले चीज़ जो इनका क्वेश्चन था शादी, तो देखो जो विवाह के जो मेन ग्रह होते हैं वो ग्रह होते हैं आपके जुपिटर हो गए, आपके सबसे जो मेन हैं जो विवाह कारक ग्रह हैं और जो लड़कियों के जीवन में या फिर लड़कों के जीवन या कुंडली या हथेली के माध्यम से हम देखते हैं कि जिस ग्रहों का शादी के हिसाब में ज़्यादा प्रभाव पड़ता है वो आपके बृहस्पति। सबसे पहले कि बृहस्पति की प्रधानता हाथ पे होनी चाहिए। सेकेंड वन शुक्र। शुक्र डिपेंड करता है, शुक्र मैटर करता है आपके दाम्पत्य जीवन के सुख को, आप कितना सुख भोग विलास करिएगा अपने जीवन में। थर्ड वन कि आप कितने लग्जरी का सुख आपको मिल पाएगा या फिर आपके जो जिनसे शादी होगी वो कितना केयरेबल या फिर कितना प्यार करने वाला या फिर कितना ज़्यादा आपके लिए डेडिकेटेड होगा। तो इन सब चीज़ों का जो हम देखते हैं हथेली से वो शुक्र के माध्यम से देखते हैं। थर्ड वन जो इंपॉर्टेंट प्लैनेट है वो है चंद्रमा। तो इन तीनों की प्रधानता हाथ पे होनी आवश्यक है। अगर इन तीनों की प्रधानता नहीं भी है तो शुक्र और बृहस्पति की प्रधानता हथेली पे होनी अति आवश्यक है। तो उसके आधार पे ही देखा जाता है कि शादी विवाह कब से होगा। और एक होती है विवाह रेखा, जिससे विवाह का जो एज है वो हम गणना करते हैं, ठीक है, कि वो किस एज में होना चाहिए। और अगर कोई बोलेगा कि सर हमारे तो विवाह रेखा काफ़ी नीचे, वो मैं बताऊंगा कहाँ पर विवाह रेखा है, फिर भी हमारे विवाह जल्दी हो गया, ऐसा क्यों? तो उसके हथेली पे क्या होगा ना कि बृहस्पति शुक्र में प्रधानता ज़्यादा होगी, जिसके माध्यम से उसकी शादी के योग जल्दी लाइफ में अर्ली एज में बन गए।
तो इन तीनों चारों कंडीशन को इनके पाम से देखते हैं कि इनके लाइफ में क्या अड़चने दिखा रही है। तो सबसे पहले नज़र जाती है इनके जुपिटर पर। तो इनका जुपिटर देखो आप क्लियरली देखो तो इनका जुपिटर डाउन जा रहा है, ठीक है, कहीं से उभार नहीं है, यहाँ से भी काफ़ी दबाव है जुपिटर में, तो ये जुपिटर मैं अच्छा नहीं मानूँगा, जिसकी वजह से इनको परेशानी होगी, इनके लगन संबंधी मामले में इनको परेशानी होगी, लगन इनका होते होते रह जाता होगा। थर्ड वन, इनको पढ़ाई में कंसंट्रेशन में भी इशू होगा और ऐसा जुपिटर इनको कहीं ना कहीं U.p.s.c में भी थोड़े से कम योग दर्शा रहा है कि अगर बृहस्पति अच्छा नहीं हो तो आप U.p.s.c के जॉब के विषय में नहीं सोचो तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि वो आपको कहीं ना कहीं परेशानी करेगा। तो ज़रूरत है, काफ़ी ज़रूरत है इस जुपिटर की रेमेडी करने की, ये काफ़ी ज़रूरत है। सेकंड वन इनका शुक्र मीडियम में है, लेकिन जुपिटर एकदम मिसबैलेंस किए हुए इनके पाम पे। थर्ड वन चंद्रमा भी इनका मीडियम अवस्था में है, लेकिन ये जो शुक्र और बृहस्पति में बैलेंस नहीं है तो इनकी शादी ये डिले करवा रही है, लगन तेज में कमी करवा रही है और इनके मन इच्छुक इनको पोस्ट मिलने में भी कमी करवाएगी और विवाह रेखा भी काफ़ी दूर जा रही है, तो ये इनकी विवाह जो है ना विलंब से इनके हथेली पे आ रही है। तो इसके लिए रेमेडी करने की आवश्यकता है। अब रेमेडी क्या करोगे, जुपिटर का रेमेडी करने की आवश्यकता है, बृहस्पति की रेमेडी करने की आवश्यकता है। और ये इनको इनके कार्य क्षेत्र में इनके जिनको काफ़ी इनको ये देगी, मतलब इनको सहायता करेगी अगर इस जुपिटर को ये स्ट्रांग करती हैं तो। अदरवाइज इनको ये जुपिटर इनको प्रॉब्लम क्रिएट करते रहेगा, क्योंकि इस जुपिटर में स्ट्रेंथ मैं नहीं देख पा रहा हूँ। सेकंड क्वेश्चन था इनका हस्बैंड कैसा मिलेगा। देखो ये पूर्णता बता पाना सिर्फ एक पाम से तो मुश्किल है, इसके लिए वृहद कुंडली एनालिसिस करनी पड़ती है और उसके बाद हथेली के माध्यम से अगर शुक्र में प्रधानता हो तो ये तो तय वाली बात है कि आपके शुक्र प्रधान है, भाग्य रेखा अच्छी है और जिस एज से आप गुजर रहे हो उस एज से फेट लाइन भी अच्छी है, तो आपसे ऊंचा ही खानदान आपके हस्बैंड का मिलेगा, ये तो तय वाली बात आपके हथेली से दिख रही है। वो मैंने कैसे देखा, शुक्र में कोई विशेष डिस्ट्रैक्शन नहीं है, शुक्र की कुछ मनी की लाइनें हैं, मनी इंडिकेशन और शुक्र प्रबल है तो केयर करने वाला हस्बैंड होगा और इन आपसे बड़े रुतबे रखने वाला आपका हस्बैंड होगा, ये चीज़ तो आपके हथेली से दिख रही है, क्योंकि थर्ड वन भाग्य रेखा का भी साथ है। तो भाग्य रेखा भी क्या डिनोट करती है कि आपका जो काम होगा, जो कार्य होगा वो भाग्य से अच्छा हो जाएगा कहीं ना कहीं। लेकिन जो मेन प्रॉब्लम था वो जुपिटर के द्वारा था, इसकी रेमेडी करो आप, आपके जो हस्बैंड मिलेंगे वो ज़रूर आपसे ऊंचे होंगे, आपके एक्सपेक्टेशंस के आधार पे मिलेंगे, ठीक है। और इनका तीसरा क्वेश्चन था U.p.s.c का। देखो U.p.s.c का तो पहला एक ग्रह जुपिटर ही आपका U.p.s.c का योग को यहाँ पे ख़त्म कर रहा है, तो मेरे अकॉर्डिंगली इनके पाम पे U.p.s.c वाला ये हाथ नहीं है। हाँ, जुपिटर की रेमेडी करो, मेहनत करो, कुछ अगर जुपिटर को सपोर्ट करने वाले इंडिकेशंस बने, कुछ अगर जुपिटर को आ, मजबूत करने वाले कुछ अगर चिन्ह बने हथेली पर, तो फिर वो अलग बात है। लेकिन मेरे अकॉर्डिंगली ये हाथ जो है ये U.p.s.c करने वाले कैंडिडेट का हाथ नहीं है, फिलहाल तो नहीं है, ठीक है। आगे चल के जुपिटर की रेमेडी करने के बाद कुछ सूर्य लेखा डेवलप कर जाए पाम पे, तो कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी साइंस बन जाए तो फिर वो अलग बात है। ऐसे बहुत से केसेस में हुआ है, लेकिन फिलहाल प्रेजेंट टाइम में एट प्रेजेंट डेज ये U.p.s.c के लिए एलिजिबल नहीं है। हाँ, छोटे मोटे जॉब के लिए ज़रूर एलिजिबल हो। इसमें ये चीज़ दिख रही है, वो मैं जब एनालिसिस पे आऊँगा तो मैं उस विषय में आपको सारे कुछ बता दूँगा। तो ये तीन मूल क्वेश्चंस था इनका। अब इनका जो काम एनालिसिस है वो मैं करता हूँ और देखता हूँ कौन सी बातें दिख रही है इनके हथेली के माध्यम से। तो सबसे पहले मैं फिंगर को देखूँ तो जुपिटर फिंगर बैंड कर रही है सैटर्न की तरफ, तो ये धार्मिक आस्था, लेकिन जुपिटर अगर वीक रहे तो इंसान के मन में रहता है कि मैं पूजा पाठ के प्रति मैं करूँ, मैं ये करूँ, मैं वो करूँ, पूजा पाठ करने के संबंध में, लेकिन इंसान आ, कर नहीं सकता। इंसान जब करने जाता है तो डिस्ट्रैक्शन आता है, इंसान उतना धार्मिक नहीं हो सकता, लेकिन हाँ, एक भगवान के प्रति एक दया की आस्था ऐसे जातकों में देखने को मिलती है। और ये जुपिटर दर्शा रहा है कि ऐसे लोग का रिलेटिव्स से भी संबंध खराब रहता है, जो इनके रिलेटिव्स होंगे हो सकता है उनसे भी इनका कोई ना कोई संबंध किसी प्रकार से खराब हो। फिर इनके बाद देखो इनको सैटर्न, इनकी सैटर्न और सूर्य काफ़ी अटैच्ड है, तो ये कैलकुलेशंस वाइज ये स्ट्रांग होंगे अपने लाइफ के कैलकुलेशंस वाइज, और चीज़ों को समझ सकती जो होती है वो ऐसे जातकों में अच्छी पाई जाती है। ऐसे लोग अच्छे खासे समझ को रखने वाले, जानने वाले, और कोई भी चीज़ करते हैं ना तो उसको समझदारी पूर्वक करते हैं, ये चीज़ इनके हथेली से दिख रही है। बुध फिंगर फर्स्ट फैंस तक पहुँचे तो आप कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होगी, और ये ऐसे लोग अपने कम्युनिकेशन स्किल के दम पे, कम्युनिकेशन कम्युनिकेट के दम पर लोगों को अपनी बातें समझा पाते हैं और कहीं ना कहीं हिम्मती भी होते हैं। चूँकि सूर्य फिंगर इनकी अपर जा रही है इनके जुपिटर फिंगर से, तो हिम्मती नेचर रहेगा, रिस्क लेने की कैपेबिलिटी रहेगी और कुछ ऊंचा सोचने वाले जातक होते हैं। ऐसे लोग हमेशा कुछ ऊंचा थिंक करने वाले होते हैं, छोटे चीज़ों से इनका पेट नहीं भरता, इनको संतुष्टि नहीं मिलता। ये लोग हमेशा हाई थिंकिंग, हाई अचीवमेंट को पाने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं और उसी तरफ से वैसे लोग कार्य भी करते हैं। अगर हथेली पे कुछ ऐसे ग्रह इनके सपोर्ट नहीं कर रहे हो जिस वजह से इनको परेशानी हो तो वो अलग चीज़ है, लेकिन ऐसे लोग हिम्मत वाले होते हैं। <clears throat> बुध फिंगर हल्की सी जा रही है इनकी सूर्य की तरफ, तो वो बिजनेस एबिलिटी, तो ये लोग बिजनेस के तरफ भी ऐसे लोगों का रुझान जाता है। ऐसे इनका नहीं जाए तो इनके हस्बैंड का ज़रूर जाएगा। इनके हस्बैंड इनकी जहाँ शादी होगी हो सकता है जॉब के साथ साथ वो बिजनेस के प्रति भी वो जाए और बिजनेस के प्रति भी वो बिजनेस भी करे, ठीक है। फिर इनके पाम पे मैं एक चीज़ दिखाऊँ तो समझदारी, तो कुछ समझदारी के लूप तो बन रही है इनके पाम पे, अच्छी खासी समझदारी की बन रही है, तो ये समझदार होंगे, चीज़ों को समझने वाले होंगे, सोच समझ के कार्य करने वाले होंगे, इनको जल्दी कोई बेवकूफ़ नहीं बना सकता। खर्चीली प्रवृत्ति है, फिंगर के बीच में डिस्टेंस है, दिख रही है, तो ये खर्चीली प्रवृत्ति इंडिकेट करती है। ऐसे लोग खर्चीली प्रवृत्ति के होते हैं, ऐसे लोग खर्च करने के पहले अपना पैकेट नहीं देखते हैं, खर्च करते हैं। अब मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, मैं इनका राइट पाम इसी वजह से एनालिसिस कर रहा हूँ क्योंकि कुछ पैसे के डिसीजंस वगैरह, खर्च के डिसीजंस वगैरह और क्या करना है ये खुद से लेती हैं, तो ये अभी इंडिपेंडेंट है, ये डिपेंडेंट नहीं है, तो इनका जो भी प्रोडक्शंस वगैरह आना है वो इनके राइट पाम से आना है, तो दैट्स वाई मैं इनका राइट पाम एनालिसिस कर रहा हूँ।
फिर इनके जुपिटर पर मैं आऊँ तो जैसा मैंने पहले बताया कि जुपिटर मीडियम में है, ये परेशानी क्रिएट करेगा लगन तेज में, लगन संबंधी मामले में, और थोड़ा सा निराशावादी सोच डेवलप करवा देगा ऐसा जुपिटर। ऐसा जुपिटर वाले इंसान थोड़े से कम एनर्जेटिक होते हैं, कम दार्शनिक होते हैं और रिलेटिव्स इनके हमेशा इनको परेशान करते हैं। इसके लिए रेमेडी करने की आवश्यकता है, वो मैं इनको बता दूंगा इनको क्या रेमेडी करनी चाहिए, क्या उपाय करने चाहिए इसके। फिर सैटर्न देखो, सैटर्न यहाँ से दबाव है, हल्का सा उबाल, तो मेहनत का फल पूरा तो नहीं मिलता ऐसे लोग, ऐसे लोगों को 40% देखने को मिला है कि ऐसे लोग बहुत प्रयास करते, मेहनती होंगी, नो डाउट होंगी, लेकिन 40% से ज़्यादा लोगों को मेहनत का फल मिलता है। इनको कहीं ना कहीं मिसिंग फील होता है, फील ज़रूर होता होगा कि मैं ये कर रही हूँ, मैं ये ट्राई कर रही हूँ, लेकिन इसका कोई बेनिफिट मेरे लाइफ पे नहीं आ पा रहा है। फिर देखो तो इनके पास पे सूर्य, सूर्य क्या कह रहा है, यहाँ से उबारे तो ऐसे लोग नेम फेम का चाह रहता है। अगर इनका इच्छा था कि मैं U.p.s.c करूँ तो वो नेम के लिए, वो शोहरत के लिए, वो समाज में अपने प्रतिष्ठा को बनाने के लिए ये लोग U.p.s.c के प्रति प्रेरित थे, U.p.s.c करने के लिए आ, जा रही थी। तो ये ऐसे लोग नेम फेम के प्रति ज़रूर जाते हैं अपने जीवन में। और एक चीज़ मैं दिखाऊं, सूर्य रेखा पैतृक संपत्ति की तरफ से निकल के आ रही है, तो ये सूर्य रेखा इनको पैतृक संपत्ति का साथ दिखा रही है, दर्शा रही है, लेकिन कुछ डिस्ट्रैक्शन भी है सूर्य रेखा पर, तो कंसंट्रेशन में ये सूर्य रेखा इशू क्रिएट करती है। ऐसे लोग कंसंट्रेट थोड़े कम होते हैं। इट मीन्स कि अगर ये कुछ कंसंट्रेट करना चाहें तो ऐसे लोगों को कंसंट्रेशन में कमी दिखती है। अगर हाँ, अगर उस पर वर्क किया जाए, काम किया जाए, तो उस आधार पे एक चीज़ तो ज़रूर देखने को मिलेगी कि एक्सटेंड करेगी, सूर्य रेखा बढ़ेगी। इट मीन्स कि ऐसे लोग डेडिकेटेड हो गए, कंसंट्रेट हो चुके हैं। ऐसा मैंने बहुत से पाम पे देखा, लेकिन फिलहाल जो है कंसंट्रेशन में इशू है, तो इसके लिए भी कुछ उपाय करने की आवश्यकता है। तो वो उपाय अगर ये करें तो फिर कंसंट्रेशन में इशू इनकी दूर होते हुए नजर आएंगी। और इसके जो ये रेमेडी है, इसके काफ़ी जातकों पर प्रयोग किया गया है, दिया गया है, तो वो काफ़ी अच्छा इफेक्ट आया है, काफ़ी अच्छा इफेक्ट आया है, जो रेमेडी मैं जातकों को बताता हूँ। फिर देखो तो इनके पाम पे, अब आप बोलोगे सर आप रेमेडी क्यों नहीं बताते? देखो हर एक हथेली के माध्यम से हर हर अलग अलग प्रकार की रेमेडियाँ होती हैं, तो उसके विषय में अगर मैं चर्चा करने लगूँ तो कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, क्या पता आपको सूट ना करे तो आपको पामिस्ट्री गलत लगने लगेगी। इसलिए हर एक हाथ के हिसाब से अलग अलग रेमेडी होती है। तो वो बेसिकली जब हमारे पास हाथ आता है, पाम आता है, तो ही मैं उस चीज़ को रिवील करता हूँ, लोगों को बताता हूँ। फिर इनके बुध पे दो तीन लाइनें, तो मनी मैनेजमेंट में अच्छे होंगे, बुध ठीक है तो हिम्मती नीचे रहेगा, बुध से जुड़ा हुआ का बुद्धिमत्ता से जुड़ा हुआ कार्य कर सकती हैं, घरेलू काम में महारत हासिल होंगी, घरेलू होंगी, घरेलू व्यक्ति के तरह घरेलू चीज़ों में ज़्यादा इन्वॉल्व होती होगी और हर एक घरेलू ज्ञान चीज़ का ज्ञान होगा ऐसे लोगों का। और बुध अच्छा है तो अंदर से स्ट्रांग होंगी, ठीक है, अंदर से नर्वस नहीं होंगी।
फिर देखो तो मंगल ठीक है, एक एनर्जी नॉर्मल स्तर की रहेगी, लेकिन हाँ ऐसा मंगल जब रहे, जब इनका मंगल देखो यहाँ से हल्का सा आपको दबाव फील होगा तो ये थोड़ा सा मंगल में हल्की सी प्रॉब्लम आएगी कि किसी से भी मिलते होंगे ना तो उतनी एनर्जी नहीं रहती होगी। लेकिन मंगल अच्छी है तो लॉजिकल पावर रहेगी। एक रेखा मंगल की तरफ से प्रबल बनती हुई नजर आ रही है, तो ये इनके कोई रिलेटिव्स इनको धोखा देंगे या फिर इनके कोई सगे संबंधी है जो इनके विषय में अच्छा नहीं सोचेंगे, ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है। फिर देखो चंद्रमा, चंद्रमा इनका जो है ये ठीक है, मीडियम अवस्था में है, तो नॉर्मल स्तर की शांति रहेगी माइंड की। और ऐसा चंद्रमा इंसान के को पर्सनालिटी अच्छी देता है और बोलचाल अच्छी होगी, लोगों से बोल कन्वर्सेट कर पाती होंगी, लोगों से जुड़ाव अच्छा होगा और कभी भी गलत वर्ड का यूज़ नहीं करते होंगे, इज्जत करने वाले होंगे। और ऐसा चंद्रमा इनको पैसे धन की भी स्थिति इनके जीवन में बनाएगा और ये विदेश योग ऐसा चंद्रमा इनको दे रहा है, क्योंकि देखो एक रेखा बन रही है जो भाग्य रेखा का ब्रांच चंद्र से निकल के भाग्य रेखा से अटैच हुई, ये बहुत ही अच्छी भाग्य रेखा है, बहुत बढ़िया भाग्य रेखा। ये विदेश योग दर्शा रही है, इनके पाम पे कुछ यात्राएं के भी लाइन बनी हुई है चंद्रमा से। हाँ, एक हल्का सा क्रॉस है तो थोड़ा डिप्रेसिव हो सकते हैं, लेकिन उसमें स्ट्रेंथ नहीं है, तो वैसा कोई विशेष इसका दुष्प्रभाव नहीं आना। लेकिन ये जो भाग्य रेखा चंद्र से बनी है ये इनको विदेश योग दर्शा रही है और ये एक ना एक बार तो विदेश योग जरूर होगा। या फिर दूसरी चीज़ क्या होगी, जहाँ इनका नेटिव प्लेस होगा, जहाँ इनका जन्म स्थान होगा, वहाँ से दूर इनका वास होगा, दूर इनका सक्सेस होगा, ये चीज़ होगा। फिर देखो तो इनके शुक्र, मैं जैसे मैंने बताया काफ़ी अच्छी मनी की लाइनें अच्छी हैं, तो मनी मैनेजमेंट में अच्छी होगी, पैसे की दिक्कत नहीं होती होगी, काम नहीं रुकता होगा पैसे के माध्यम से, तो ये सब चीज़ें दिख रही होंगी इनके अंदर, ये काम को हैंडल कर सकते होंगे उस पैसे के माध्यम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मंगल ठीक है, नॉर्मल स्तर की एनर्जी रहेगी, हल्की फुल्की सी यहाँ पर डाउट है तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, वो नॉर्मल चीज़ है। हल्की फुल्की टेंशन की नेचर रहेंगी, हल्की फुल्की टेंशन होगी इनको, हो सकता है कि टेंशन ये ले। फिर उसका चंद्रमा, इनका सॉरी इनका थंब अच्छा है, फर्स्ट सेकंड दोनों अच्छा है, इच्छा प्लस तर्क शक्ति दोनों अच्छी होगी, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, एक झुकाव वाला नेचर है, तो अगर आप कभी इनसे कुछ गलती हो जाए तो ये झुक भी जाएंगे, कभी खड़ी नहीं, अडिग नहीं होंगे कि नहीं मैं नहीं किया, मैंने ये वो नहीं किया, मतलब एक लचीला नेचर होगा ऐसे जातकों का। एक हल्का सा यव बना हुआ है, तो ये इसको बुद्धा आई भी कहते हैं, इसको यव भी कहते हैं। ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये आपको सपोर्ट दिलाएगा अपने जीवन में। ऐसे लोग दूरदर्शिता प्राप्त होते हैं लोग, ऐसे लोग दूर की चीज़ें समझने वाले होते हैं और भांपने वाले होते हैं। अगर इनको कोई चीज़ हिंट में कोई चीज़ बताया जाए तो ये पूरी तरह से समझ पाएंगे, इतनी समझदार ऐसे लोग होते हैं। फिर देखो तो इनके कुछ डिज़ायर्स की लाइनें बनी हुई, तो ऐसे लोग डिज़ायरेबल होंगे, कुछ इच्छा होगी कुछ करने की, कुछ ललक होगी अपने जीवन में आगे बढ़ने की, लेकिन सिर्फ एक चीज़ से पामिस्ट्री नहीं होती। तो चूँकि जुपिटर और हल्का सा सन लाइन में दिक्कत है तो इसकी रेमेडी अति आवश्यक है करना, तब भी ये अपने जो इनके बेसिक नीड्स होंगे या फिर जो बेसिक डिज़ायर्स होंगे उनको फुलफिल ये कर पाएंगी। अब फिर देखो तो इनकी जो मैं जीवन रेखा बहुत ही अच्छी क्लियर जीवन रेखा, स्वस्थ जीवन व्यतीत करेंगी, स्वास्थ्य में कोई प्रकार की समस्या नहीं आएंगी, स्वास्थ्य बहुत उत्तम रहेंगी। और जो डिपेंडेंसी के योग है वो भी 22 वर्ष की बाद खत्म हो चुके थे और हल्की सी एक प्रोग्रेस लाइन है जो कि लगभग इनकी चौबीस पच्चीस के एज में हल्की सी नॉर्मल है। तो देखो इनके जो मूलतः इनकी जीवन है ना, डिपेंडेंसी इनके लगभग इनके चौबीस तक थी, एक हल्की चौबीस में लाइन थी, तेईस चौबीस में थोड़ी सी दिक्कतें आई होंगी। फिर उसका क्लियर जीवन रेखा, जीवन रेखा बहुत स्मूथ है, तो दीर्घ आयु है, सेवेंटी फाइव ईयर प्लस है, आयु में कोई समस्या नहीं है, स्वास्थ्य में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए ऐसे पाम के आधार पर। अब हल्की फुल्की अगर हम इंडिया में हम रहते हैं तो कोई ना कोई नॉर्मल स्तर की प्रॉब्लम्स तो रहती है, उसके लिए टेंशन मत लो, लेकिन कोई मेजर स्तर की स्वास्थ्य की समस्या आपको नहीं होगी। फिर देखो तो माइंड रेखा हल्की सी टूट रही है, ये लगभग इनकी पचपन वर्ष की आयु है और एक हल्की सी टूट रही है यहाँ पर, फिर यहाँ से बढ़ रही है, तो ये थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है। हाँ, छोटी माइंड रेखा और अनबैलेंस्ड, कभी-कभी ये अनबैलेंस हो सकती है, झड़क आ सकती है, इरिटेशन हो सकता है, झगड़ा झंझट कर सकती हैं और कभी-कभी बहुत परेशान हो सकती है, डिप्रेस हो सकती हैं, माइंड क्या कर रही है, ब्लैंक हो सकती हैं, कुछ पता नहीं चल रहा हो क्या कर रही है, डिस्टेंस चूँकि सही नहीं आ पा रहा है, माइंड रेखा ठीक से नहीं दिख पा रही मुझे, ठीक से नहीं बन रही है। लेकिन फिलहाल तो कोई वैसे, वैसे कोई दिक्कत नहीं होंगे, लेकिन ये बयालीसवें तैंतालीसवें वर्ष के बाद परेशानी क्रिएट होंगी, ठीक है, क्योंकि माइंड रेखा वहाँ से दिक्कत है। अगर ये माइंड रेखा बन जाए, अभी फिलहाल बनी नहीं है तो फिर अलग बात है, लेकिन फिलहाल तैंतालीसवें चौवालीसवें बाद कोई ना कोई माइंड संबंधी मामले में दिक्कत है, ज़्यादा सोचेंगे, ज़्यादा परेशान होंगे। लेकिन हाँ, अब मैं ये भी बोल रहा हूँ अगर उस समय ये बन जाए तो फिर इसके कोई नेगेटिव इंपैक्ट नहीं आने हैं। हाँ, चूँकि बैलेंसिंग डिस्टेंस सही नहीं मिला है तो माइंड कभी-कभी मिसबैलेंस या फिर ब्लैंकेस की शिकायत या फिर ये क्या कर रही हैं, डिप्रेशन में जा सकती हैं, ये प्रॉब्लम है। हार्ट लाइन चूँकि ठीक है, ना उतना रूड है, ना उतना कोई मतलब इमोशनल होंगी, बैलेंस्ड पर्सनालिटी होगी, इमोशंस में नहीं बहती होंगी और एक हिम्मत वाली होंगी, चूँकि दिल की स्ट्रांग ऐसे जातक होते हैं, ये दिख रही है। चूँकि जुपिटर तक गई है, परिवार को प्यार करने वाले भी होंगी, परिवार, परिवार के साथ रहने वाले भी होंगी, ईमानदारी भी रहेगी परिवार के प्रति। फेट लाइन बहुत अच्छी है इनके पाम पे, बचपन से ही साथ मिले और एक फिश का शाइन है जो कि ये इनके जीवन रेखा पे बना हुआ है, तो ये इंडिकेशंस है हंड्रेड परसेंट की इनके जो आयु है इसमें सुधार करेगा। कहीं ना कहीं ये फेट लाइन के साथ भी है, तो ये इनके भाग्य रेखा के पावर को भी इंक्रीज करेगा और इनको बहुत आगे बढ़ने में दिक्कतें नहीं होंगी। फिर आगे फेट लाइन पे काफ़ी अच्छी चली है, ये इनकी फेट लाइन में कोई दिक्कत नहीं, एक दिक्कत था लगभग इनके उनतीसवें वर्ष में दिक्कत था और एक छब्बीसवें वर्ष में इनके सत्ताईसवें वर्ष में काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस है, जो कि इनका बहुत अच्छा प्रोग्रेस होगा। हो सकता है फॉरेन की ट्रिप भी बन जाए या फिर घर से बाहर कोई अपना घर खरीदे, परचेज करें, या फिर कोई चेंजेस, कोई पॉजिटिव चेंजेस इनके फेट लाइन पर दिख रही है सत्ताईसवें वर्ष की आयु में इनकी। फिर आगे चल के प्रॉपर्टी के योग भी इंडिकेट हुए रहे हैं, यहाँ से इनकी लगभग इकतीसवें वर्ष में कोई ना कोई प्रॉपर्टी भी ये बना सकती हैं। आगे का जीवन भी अच्छा रहेगा, एक कुछ लाइन बन रही है तो आगे भी फिलहाल तो बना है, आगे हो सकता है बने। और यहाँ से कुछ एक लाइन भी बन रही है जो कि एक ट्रायंगल का फॉर्मेशन है, तो ये भी प्रॉपर्टी इंडिकेट कर रही है। तो देखो बत्तीसवें वर्ष को प्रॉपर्टी बनाओगी, छब्बीसवें वर्ष में कोई ना कोई सक्सेस होगा, चूंकि दोहरी भाग्य रेखा एक आपके फेट लाइन को जुड़ी चंद्र से निकल के, तो हो सकता है कोई भ्रमण हो, कोई पॉजिटिव चेंजेस जीवन पे होंगे, या फिर कोई विदेश यात्रा हो, तो ये चेंजेस दिख रहे हैं। या फिर कोई आपके हस्बैंड, अगर आप कुछ नहीं कर पा रही हो उस समय तो या तो आपके हस्बैंड प्रमोशन करें, या फिर आपके घर में कोई उन्नति का योग बनेंगे आपके छब्बीसवें वर्ष में, ये तो तय वाली बात है।
और फेट लाइन काफ़ी अच्छी है, फेट में कोई दिक्कत नहीं है, जीवन में कोई दिक्कत नहीं होगी, पैसे के प्रति कोई समस्या नहीं होगी। उपाय करने की ज़रूरत है बस जुपिटर के लिए, बाकी आपकी पाम हथेली अच्छी है, अच्छा सक्सेस करोगे, जो थोड़ी बहुत अड़चन है उसका बस रेमेडी कर लो, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। मेजर क्वेश्चन था शादी, तो शादी के योग के लिए थोड़ा डिले दिख रहा है, इसके रेमेडी करोगे तो हो सकता है कि वो कुछ जल्दी आपके जीवन पर उसके योग बने। ये होता है, रेमेडी करने से ये होता है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। और आपका आगे क्वेश्चन आएगा, जीवन अच्छा है, फेट लाइन काफ़ी अच्छी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपके जो हस्बैंड होंगे वो भी काफ़ी अच्छे होंगे। आपके पाम के आधार से आप देखो पूरा डिस्क्रिप्शन के लिए उनका भी मुझे कुंडली और आपकी कुंडली दोनों मैच करके देखनी होगी, या फिर दोनों की हथेली होनी चाहिए। फिलहाल वो तो है नहीं, तो फिर जो आपके पाम से डिसीजंस दे रहा हूँ मैं वो ये है कि आपके हिसाब से, आपके पाम के हिसाब से आपको अच्छे ही घर मिलने चाहिए, चूँकि उसके बाद फेट लाइन अच्छी है, जीवन रेखा में कोई दिक्कत नहीं, तो मतलब कोई मूलतः परेशानी नहीं आनी चाहिए। तो इनका जो क्वेश्चन था मैंने इसका आंसर किया। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें और लोगों को शेयर जरूर करें। अगर हमसे पर्सनली परामर्श लेना चाहते हैं तो हमारा watsap number आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।